महा शिवरात्री व्रत कथा, एक बार पार्वती ने भगवान शिवशनकर से पूछा, ऐसा कौन सा श्रेश्ट तथा सरल व्रत पूजन है, जिससे मृत्यू लोग के प्रानियापकी कृपा सहजी प्राप्त कर लेते हैं, उत्तर में शिवजी ने पार्वती को शिवरात्री के शिवरत का विधान बताकर यह कथा सुनाई, एक गाउं में एक शिकारी रहता था, पशों की हत्या करके वह अपने कुटुम्ब को पालता था, वह एक साहुकार का रिनी था, लेकिन उसका रिन समय पर न चुका सका, क्रोधवश साहुकार ने शिकारी को शिवमत में बंदी बना लिया, सयोग से उस दिन शिवरत्री थी, शिकारी ध्यानमग्न होकर शिव संबंधी धार्मिक बाते सुनता रहा, चतुर दर्शी को उसने शिवरत्री की कथा भी सुनी, संध्या होते ही साहुकार ने उसे अपने पास बुलाया और रिन चुकाने के विशय में बात की, शिकारी अगले दिन सारा रिन लोटा देने का वचन देकर बंधन से छूट गया अपनी दिन चर्या की भाती वह जंगल में शिकार के लिए निकला, लेकिन दिन भर बंधी ग्रह में रहने की कारण भूख प्यास से व्याकुल था, शिकार करने के लिए वही एक तालाब के क किनारे बेल व्रिक्ष पर पड़ाव बनाने लगा, बेल व्रिक्ष के नीचे शिवलिंग था जो बिल्वपत्रों से धाका हुआ था, शिकारी को उसका पता न चला, पड़ाव बनाते समय उसने जो टहनिया तोली, वे सयोग से शिवलिंग पर गिरी, इस प्रकार दिन भर भूखे प्यासे शिकारी का व्रत भी हो गया और शिवलिंग पर बेल पत्र भी चद गये, एक पहर रातरी बीच जाने पर एक गर्भिनी म्रिगी तालाब पर पानी पीने पहुँची, शिकारी ने धनुष पर तीर चड़ा कर जो ही प्रत्यंचा कीची, म्रिगी बोली, मैं गर्भिनी हूँ, शिग्रही प्रसव करूँगी, तुमें एक साथ दो जीवों की हत्या करोगे, जो ठीक नहीं है, मैं अपने बच्चे को जन देकर शिग्रही तुम्हारे सामने प्रस्तुत हो जाऊंगी, तब तुम मुझे मार लेना, शिकारी ने प्रत्यंचा धीली कर द किया, हे पारधी, मैं थोड़ी देर पहले ही रितु से निवरित हुई हूँ, कामातुर विरहिनी हूँ, अपने प्रिय की खोज में भटक रही हूँ, मैं अपने पती से मिलकर शीग्रही तुम्हारे पास आ जाऊंगी, शिकारी ने उसे भी जाने दिया, दो बार शिकार को खोकर उसका माथा ठनका, वह चिंता में पढ़ गया, रातरी का आखिरी पहर बीत रहा था, तभी एक अन्यम्रिगी अपने बच्चों के साथ उधर से निकली शिकारी के लिए ये स्वर्ने मवसर था, उसने धनुष पर तीर चड़ाने में देर न लगाए, वह तीर से तड़प रहे होंगे, उत्तर में म्रिगी ने फिर कहा, जैसे तुम्हें अपने बच्चों की ममता सता रही है, ठीक वैसे ही मुझे भी, इसलिए सिर्फ बच्चों के नाम पर मैं थोड़ी देर के लिए जीवनदान मान रही हूँ, हे पारधी, मेरा विश्वास कर मैं न इनके पिता के पास छोड़कर तुरंग लोटने की प्रतिग्या करती हूँ, म्रिगी का दीन स्वर सुनकर शिकारी को उस पर दया आ गई, उसने उस म्रिगी को भी जाने दिया, शिकार के आभाव में बेल व्रिक्ष पर बैठा शिकारी बेल पत्र तोड़ तोड़कर नीच पारधी भाई, यदि तुमने मुझसे पूरवाने वाली तीन म्रिग्यों तथा छोटे छोटे बच्चों को मार डाला है तो मुझे भी मारने में विलंब न करो, ताकि उनके वियोब में मुझे एक क्षन भी दुख न सहना पड़े, मैं उन म्रिग्यों का पती हूँ, यद उसने सारी कथा मुझे को सुना दी, तब मुझे ने कहा, मेरी तीनों पत्निया जिस प्रकार प्रतिग्याबध होकर गई है, मेरी मृत्यू से अपने धर्म का पालन नहीं कर पाएंगी, अतर जैसे तुमने उन्हें विश्वास पात्र मान कर छोड़ा है, वैसे ही मुझे भ मैं उन सब के साथ तुम्हारे सामने शीग्रही उपस्थित होता हूँ, उक्वास, रात्री जागरन तथा शिवलिंग पर बेलपत्र चड़ाने से शिकारी का हिंसक रिदय निर्मल हो गया था, उसमें भगवत शक्ती का वास हो गया था, धनुष तथा बान उसके हाथ से सह अजी छूट गये, भगवान शिव की अनुकमपा से उसका हिंसक रिदय कारूनेक भावों से भर गया, वो अपने अतीत की कर्मों को याद करके पश्चाताप की ज्वाला में जलने लगा, थोड़ी ही देर बाद म्रिक सपरिवार शिकारी की समक्ष उपस्थित हो गया, ता ने कथोर हृदय को जीव हिंसा से हटा सदा के लिए कोमल एवं द्यालू बना लिया, देव लोग से समस्त देव समाज भी इस घटना को देख रहा था, घटना की परिनती हुते ही देवी देवताओं ने पुश्प वर्षा की, तब शिकारी तथा म्रिक परिवार मोक्ष को प्राप थुए